सभी छात्र वीडियो को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर ले जिनको परीक्षा में पास होना है। हाँ, आपने सही सुना, आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन आपको बताने वाला हूँ लगभग यही आपके परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। तो बिना देरी के, बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे बीए तृतीय वर्ष यानी कि BA 3rd year वाले छात्र हैं, BA 3rd year वाले, ठीक है, तृतीय वर्ष वाले, वार्षिक वाले, ठीक है, उनका सब्जेक्ट हिंदी है और उनका द्वितीय प्रश्न पत्र है, यानी कि द्वितीय पेपर होने वाला है, second paper, Hindi second paper. Okay, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी से जुड़े सारे क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर से एक बार मैं बोलना चाहूँगा, BA 3rd year यानी तृतीय वर्ष, पेपर द्वितीय यानी कि सेकेंड पेपर, और जो सेकेंड पेपर है उसका जो नाम है, ध्यान से सुन लीजिएगा, उसका नाम है हिंदी भाषा। क्या नाम है? हिंदी भाषा एवं या फिर और साहित्य का इतिहास। हिंदी भाषा एवं साहित्य का इतिहास, ये प्रश्न पत्र का नाम है। इसी से जुड़े प्रश्न देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में। अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय, इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि कौन-कौन से परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। ये आपके अति लघु दीर्घ तीनों के लिए महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनिएगा। भक्ति काल हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग है, इस कथन की प्रमाणिकता, ठीक है, प्रामाणिकता सिद्ध कीजिए या फिर प्रमाणिकता दीजिए, ऐसा हो सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको प्रमाणीकरण देना है, यानी कि प्रमाणित करना है कि किस वजह से हिंदी साहित्य जो है उसको स्वर्ण युग से, स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके बहुत सारे मतभेद हैं, बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे कवि और लेखक अलग-अलग भक्तिकाल का नाम पुकारते हैं। जैसे कि भक्तिकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग क्यों कहा गया है, किस लिए कहा गया है, उसका मुख्य कारण क्या है, प्रमाण प्रूव करते हुए सिद्ध करना है। ये बहुत ही जर्नली और कॉमन सा क्वेश्चन है, इसका उत्तर आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। हालांकि मैं आपको सभी प्रश्नों को उत्तर बता सकता हूं, लेकिन जो क्वेश्चन है ये सारे लॉन्ग टाइप के हैं, यानी कि सभी प्रश्नों को उत्तर देना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी बनने बन जाएगी इस तरह। और मैं आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न, उनको आपको तैयार कर लेना। अगर आपको तैयार कर लेंगे तो आपके एग्जाम में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है, समझ में आ गया ना। और पहला क्वेश्चन ये है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान से इसका उत्तर जरूर पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सगुण भक्ति काव्य धारा की प्रमुख प्रवृत्तियां या फिर प्रमुख विशेषताएं, प्रवृत्तियां हो सकता है फिर विशेषताएं, दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो सगुण भक्ति काव्य धारा की प्रमुख विशेषताओं के बारे में पढ़ लेना, ये भी टॉप लेवल का जर्नली और कॉमन सा क्वेश्चन है। ये सारे प्रश्न जो हैं ये पिछले सालों में पूछे जा चुके हैं, वही मैं आपको बता रहा हूँ, और जर्नली है, कॉमन क्वेश्चन है एग्जाम के लिए टॉप लेवल के, ठीक है। तो दूसरा नंबर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको भी आपको तैयार करना है।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कृष्ण भक्ति काव्य की प्रमुख विशेषताओं या फिर प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए। तो कृष्ण भक्ति काव्य की जो प्रमुख विशेषताएं उनके बारे में लिखना है। ये भी जनरली और कॉमन क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, इसके बारे में भी आपको तैयार करना है, ठीक है। कृष्ण भक्ति काव्य या फिर कृष्ण भक्ति काव्य धारा से जुड़ा एक दो प्रश्न जरूर आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, तो इसका भी आपको उत्तर तैयार कर लेना है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है आपके परीक्षा के लिए, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रयोगवादी काव्य धारा की प्रमुख विशेषताओं का मूल्यांकन कीजिए। हालांकि प्रयोगवादी से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कभी कभार आ जाता है, तो आप पढ़ लेंगे तो प्लस पॉइंट रहेगा, क्योंकि तैयार रहेंगे। सिर्फ विशेषताएं पढ़ना, विशेषताएं मतलब कि काव्य धारा जो प्रयोगवादी काव्य धारा इसमें क्या विशेष है, पॉइंट वाइज करके नंबर एक विशेषताएं, नंबर दो विशेषताएं, नंबर तीन विशेषताएं, इसी तरह आपको लिखना है, पूरे नंबर आपको मिलेंगे। अति लघु उत्तरीय आया तो दो नंबर मिलेंगे, लघु उत्तरीय आया तो आठ से दस नंबर, दीर्घ उत्तरीय आया तो आपको दस से पंद्रह नंबर मिलने वाले हैं। सिंपल से क्वेश्चन है, बस आपको ध्यान देने वाली बात है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई कविता की सामान्य विशेषताएं, ये भी कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण, इसको भी आप तैयार कर लेंगे तो आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्विवेदी युगीन काव्य प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण ही है, द्विवेदी युग से जुड़ा भी एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सात नंबर कि छायावादी कविता की सामान्य प्रवृत्तियां फिर विशेषताएं बताइए। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन कभी कदार छायावादी युग से एक एक क्वेश्चन आएगा, ये तो तय है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, लेकिन कौन सा आएगा इस बात की गारंटी नहीं। लेकिन आप विशेषताएं और छायावाद के प्रमुख कवि, छायावाद की प्रमुख प्रवृत्तियां और छायावाद के बारे में अगर थोड़ा पढ़ लेंगे तो आपको करीब करीब पाँच से छः नंबर का हेल्प हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिए, पश्चिमी हिंदी की बोलियों का संक्षिप्त परिचय, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, हमेशा नहीं आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, हालांकि आपके पास समय तो पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि खड़ी बोली की विकास यात्रा पर प्रकाश डालिए। आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, मेरे ख्याल से ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, ठीक है। और बिहारी हिंदी की बोलियों का संक्षिप्त परिचय दीजिए। देखिए बिहारी लाल जो जी हैं, एक कवि हैं, प्रमुख कवि, इनसे जुड़ा क्वेश्चन एक फंस सकता है और ये क्वेश्चन आने की कोई उम्मीद नहीं है, ठीक है। सूफी काव्य धारा या फिर सूफी काव्य के स्वरूप को स्पष्ट करते हुए उसकी प्रमुख प्रवृत्ति या फिर प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताइए, ठीक है। तो सूफी काव्य से भी जुड़ा क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है, तो आप पढ़ सकते हैं इसको।
राम भक्ति शाखा की समान प्रवृत्तियाँ फिर समान विशेषताओं पर सोदाहरण प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है, बहुत ही जनरली है, हमेशा आता है, इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। तो राम भक्त शाखा की सामान्य विशेषताओं के बारे में, सामान्य प्रवृत्तियों के बारे में आपको पढ़ लेना है। बहुत ही टॉप लेवल का, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ध्यान से सुन लीजिए, हाई लेवल जिसको बोलते हैं, ठीक है, उस टाइप का क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा, इसका उत्तर जरूर। और इन सभी क्वेश्चनों का उत्तर आपको गूगल पे, इंटरनेट पे ना, और या फिर आपके पास बुक है, सीरीज क्वेश्चन बैंक है, तो उसमें से ढूंढ के पढ़ लीजिएगा। मेन ये होता है कि क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, लेकिन कौन से आपके एग्जाम में आने की उम्मीद है वो हम आपको बताते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निर्गुण काव्य धारा की प्रमुख विशेषताएं। तो निर्गुण काव्य धारा के बारे में भी पढ़ लेना है और साथ साथ में निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा या संत काव्य की समान प्रवृत्तियों का मूल्यांकन कीजिए। इनमें से एक क्वेश्चन परीक्षा में आने की उम्मीद है, तो दोनों तैयार कर लेंगे तो एक चांस रहेगा कि आपका फंस जाएगा, ठीक है, एग्जाम में। प्रगतिवादी प्रयोगवादी मैंने आपको बता दिया, इन प्रगतिवादी और प्रयोगवादी में से एक क्वेश्चन आता है, इसको तैयार करें। खड़ी बोली के बारे में मैंने आपको ऊपर बता ही दिया कि पढ़ लेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा का उद्भव विकास पर एक निबंध लिखिए। तो हिंदी जो भाषा है इसका उद्भव कैसे हुआ, कब से शुरू हुआ और इसका विकास दिन प्रतिदिन कैसे बढ़ता गया, इसके बारे में आपको लिखना है। ये भी एग्जाम के लिए टॉप लेवल का और हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है, तैयार कर लेंगे तो प्लस ही पॉइंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिकाल की, यानी सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्ति है या फिर प्रमुख विशेषताएं। आदिकाल ये बहुत ही जनरली और कॉमन सा क्वेश्चन एग्जाम के लिए, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। हाई लेवल का और टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम के लिए आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ या फिर प्रमुख विशेषताएं या फिर आदिकाल के कवियों के नाम, ऐसे आप तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है आप लोगों के समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी गद्य की विविध विधाएं, यानी जो हिंदी गद्य है उसकी जो बहुत सारी विधाएं हैं उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। विधाओं में आप सभी को मालूम है कि नाटक हो गए, कहानी हो गई, ठीक है, और निबंध हो गए, ठीक है, यात्रा वृत्तांत हो गए, उपन्यास हो गए इत्यादि बहुत सारी विधाएं होती हैं जिनके बारे में आपको लिखना है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली क्वेश्चन ये भी है एग्जाम के लिए, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन मैं आपको और बता दे रहा हूँ जिनको आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे उन्नीस नंबर में यहाँ पर जोड़ दे रहा हूँ, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसमें आप पढ़ लीजिएगा कि हिंदी भाषा के नामकरण पर प्रकाश डालिए। हिंदी भाषा को जो नामकरण है इसके बारे में कैसे पढ़ा, इसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। नामकरण पर प्रकाश डालना, ठीक है। और हिंदी भाषा की जो विकास आ, किसकी रचना है, ठीक है, हिंदी भाषा का विकास एक रचना है, वो किसकी रचना वो आपको बताना है, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, अक्सर परीक्षा में पूछ लिया जाता है, ठीक है, इसको आपको तैयार करने है। और नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बता दें, तार सप्तक, ध्यान से सुनिएगा, फिर बाद में वो बोलिएगा बताया नहीं। तार सप्तक तार सप्तक भी एक महत्वपूर्ण और जनरली क्वेश्चन है, तार सप्तक से भी जुड़ा क्वेश्चन फंस जाएगा एग्जाम में, याद रखेंगे। नई कविता मैंने आपको बता ही दिया, छायावाद बता ही दिया, रीतिकाल बता ही दिया है, ठीक है, और आदिकाल भी बता दिया, कृष्ण भक्ति, राम भक्ति, ये सब मैंने आपको बता ही दिया है। इन्हीं सबसे जुड़े क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, आप लोग देख लीजिएगा चाहे। और भाषा और बोली ले, भाषा और बोली को लेकर एक प्रश्न आ सकता है, उसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और बाकी जो जो मैंने आपको क्वेश्चन बताए हैं, अगर आप इतना ही तैयार कर लेंगे तो अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है, कितने नंबर का, 75 नंबर का पेपर होता है, ध्यान से सुन लीजिए फिर से, 75 नंबर का होता है तो आप कम से कम 35 से 40 नंबर यही इसी वीडियो से ला पाएंगे। यानी कि 35 से 40 नंबर के जो प्रश्न हैं, लगभग ज़्यादा ही, लेकिन कम से कम हम लेकर चल रहे हैं 35 से 40 नंबर के प्रश्न इसी वीडियो से आएंगे, ठीक है। 100% श्योर है, गारंटी है, आप लोग देख लीजिएगा। चाहे जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं इनको तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और ये जो पूरे के पूरे क्वेश्चन हैं, इसकी जो पीडीएफ है मैंने बना रखी है, इसको आपको प्राप्त करना है तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है और व्हाट्सअप का भी लिंक है, वहाँ से ज्वाइन होकर इसे प्राप्त कर सकते हैं। आप मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B A second, B A third year का सेकेंड पेपर हिंदी का दे दीजिए, तो हम आपको पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो में जो क्वेश्चन थे वो आपको हेल्पफुल लगे होंगे और हैं भी। और हम आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।